वो टेक्स लगा सकती है जैसा कि अंधर लगा हुआ है ये लेवल प्लेंग फिल्ड हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं और इसमें आपका समाधान हो सकता है नियाले के जो बात थी तो हमने का आपको लगता है SDM के नियाले में समाधान नहीं हो पाएगा तो हम जुड़ी से आपके रास्ते भी खोलने पर विचार कर सकते है जो ट्रेडर है आप केते हैं पैन कार्ट से खरीद करेगा तो धोका धड़ी हो सकती है तो उसका भी राज्य सरकार कर सकती है पराली के बाले में हम लोगों ने कहा कि भई वो जो ओर्डेंस है उसका हम समुचित समाधान मामले में उनका जो आगरे था तो उस मामले में भी हम लोगों ने उनको कहा कि भी कुल मिलाखे जैसी विवस्ता पहले थी वो ही विवस्ता रहेगी और हम लोग उस दिसा में पाचित करेगी अब ये सब प्रस्ता उनके पास है और उन लोगों ने जो विचार किया तो उस कोई ठीपड ही हम लोगों के पास तो नहीं आई, मीडिया के बाद्धियम से ध्यान में आता है कि उन्होंने प्रस्ताव को खारिश कर दिया, तो मैंने भी कल प्रेस करके फिर कहा था, कि भई कुल मिला के इन प्रस्ताव पर यूनियन्स को कुछ कहना हैं, तो निश्य कि अपनी तरफ से कि बाद्धियत करने को तयार है, तब ही बाद्धियत आगे बढ़ेगी तिकैश ची का भी आज ये कवक्त भी आए जिसमें उन्होंने कहा है, कि थोड़ा सर्कार पीछे हटे, थोड़ा हम, वो बाद्धियम वापस लेंगे, हम घर वापस जाएंगे, मैं आपके माद्धियम से किसान यूनियन्स के लोगों को कहना चाता हूं, गतिरोद उन्हें तोड़ना चाहिए, सरकार ने आगे बढ़कर परस्ताव दिया है, सरकार ने उनकी जो मांगे हैं, उनको समाधान करने के लिए परस्ताव उनके पास भेजा है, और कोई भी मैं जो प्रावधान पर आपत्ति होती है, तो प्रावधान पर ही चर्चा होती है, और जो आपत्ति उनकी ध्यान में आई, उन आपतियों को निराकरन करने के हमने कोशिस प्रस्ताव में की है, और इसलिए उन्हें आंदोलन समाप्त करने करके, और बारता का रास्ता अपन उसका कोई प्रविजन है और इस से मेहतकोन सवान की सरकार क्या सोचना भी चाहती है कि इनुसे कोई वापस हो जा देखिये सवाल सके है कि भारत सरकार ने जो कानून बनाया बहुत सोच समझ गे बनाया बिचार पूरवग बनाया किसानों के जीवन इस तर्में बदलाव लाने के लिए बनाया किसानों के साथ जो बर्सों से अन्याय हो रहा है उसको दूर करने के लिए बनाया किसान बहतर जिंदगी जी सकें फायदे की खेती कर सकें इस नियत से कानून बनाया है लेकिं फिर भी हम ऐसा मानते हैं कि हमी सर्वसक्तिमान नहीं है, यूनियन्स के दिमाद में भी कोई बात हो सकती है, तो बात करके उसमें सुधार करने के लिए सरकार तयार है, डैट लेंगे, क्योंकि सरकार की जिम्मेदारे किसानों के पती है पर आम आदमी के पती भी है, ज के लीडर्स को और किसानों को, कहना चाहता हूँ कि आंदोलन जब होता है, तो किसानों को भी परिशानी हो रही है, सर्दी का सीजन है, कोबिट का संकट है, किसान बड़ी रिस्क में पढ़े हुए है, और लीडर्स जो है, उसमें बढ़ कर जो नेतरत दो करना चाहिए और किसानों के हिप की बातों को डिसकस करना चाहिए उसमें कहीं न कहीं कोई गतिरोद साइद होगा जिसके करनों बात नहीं पड़ पा रही है लेकिन आंदोलन से जनता को भी परिसानी होती है और जनता दिली की परिसान हो रही है इसलिए जनता के हि में उनको अपने अंदोलन को समाप्त करना चाहिए और बारता से चर्चा से मुद्दों को हल करने का प्रयास करना चाहिए अपको लगता है सदकार कि पास कोई प्रिकॉशनरी प्रेवेंटिव एक्षिन है ताकि जनता को भी परेशानी ना हो और ये अंदोलन उस तरीके से ड को अनुसासित भुज पर रखा है लोगतंत मैं अपनी बात कहने का अंदोलन करने का अरिकार सब को है लेकिन कोई भी सार्मिक संपत्ति सरखाली संपत्ति और जनता की परेशानी ये ना हो ये भी चिंता यूनियुन को करना चाहिए और यस जम्मेवारी को भी यूनियून क तो महसूस करना चाहिए। सरकार अभी तक डायलोग का रास्ता अपनाए हुए है। उन्हें कहा है कि जितना भी हो सके हम किसानों से डायलोग करते रहेंगे, हमारे रास्ते खुले हैं। पर भै भी नुगोए न प्रीती, क्या सरकार इसमें विश्वास कर रहे हैं आज के कानिनी। देखिए दरसल क्या है लोगतंत्र में भै का कोई सवाल नहीं होता। लोगतंत्र में सरकार जनता किसान सब एक दूसरी के पूरक हैं। और सरकार में जो लोग बैठे हैं, वो किसानों की बैतरी के लिए काम करने हैं। कर छे वरसों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जी ने जो एतियासिक काम क्रसी के छेत्र में किया है, वो एतियास में कभी नहीं हुआ। एमस्पी को डेड़ गुना करने का काम था, यूपीय सरकार चाहती तो दस साल में कर सकती थी, लेकिन वो निर्ड़े नहीं ले पाई, मोधी जी ने लागत पर 50% मुनाफ़ा लगा कर एमस्पी घोसित करने का काम किया, और उसका फाइदा पूरे देश बर के किसानों को मिल रहा है, एमस्पी खरीद की सीवा पर खाद्यान की सीवा भी बढ़ाई और इस बीच में उपारजन लगबग दुगने से अधिक हुआ है, मोधी जी के कारिकाल में, अगर यूपीय गौर्मेंट को देखेंगे और मोधी जी के 6 साल देखेंगे, तो लगबग दुगने से जादा की खरीद मोधी जी के समय में MSP पर हुई है, मोधी जी के नितरतों में 10,000 MPO बनाने का काम देश वर में चल रहा है, जिसमें 6,850 करोर रुपिया मोधी सरकार खर्च करने वाली है, गाउं में इंफाइस्टिक्चर पहुंचे, खेदी फाइदे का धंदा बने, किसा कि अपने उत्पादन को रोकने की चमता उसकी बढ़ सके, बाजे मूर ले मिलें उसका वो इंतियार कर सके, इसलिए गाउं गाउं में इंफाइस्टिक्चर विक्सित हो, वैल्यू चेंग विक्सित हो, इस दरश्टे से परधान मंदरी जी ने एक लाग करोर का इंफाइस् है, इन सब चीजों का निश्यत रुप से फाइदा आने वाले कल में मिलने वाला है, क्रसी से संबंदे जो छेत रहे हैं, उनके लिए भी चाहिए फिसरीज हो, चाहिए वो एनिबल अस्वेंटरी हो, चाहिए हर्बल खेती हो, चोटी पूर्ट प्रोसेजिंग यूनिट हो, मदु मक्खी पालन हो, सब के लिए आत्मिर्वर पैकेज में मोदी सरकार ने प्रावधान किया है, और इसका सब का फाइदा आने वाले कल में किसानों को ही मिलने वाला है, और ये जो रिफॉर्म आये हैं, इन रिफॉर्म में ट्रेड बिना टेक्स के होगी, इसका फाइद अचार पर अंकुस लगेगा, बिचुलियों की समापती होईगी, और किसान को अपने उत्पादन के भाज़े दाम मिल सकेंगे, और कांटेक्ट फार्मिंग के माध्यम से बुवाई के समय ही उसको फसल का उच्छत मूले, जिस पर वो करार कर सके, इसकी गारंटी मिल सकेग किसान महिंगी फसलों की और आकरसित होगा, किसान टेक्नलोजी से जुड़ेगा, किसान अच्छा वीज और अच्छे पैस्टिसाइड का उप्योग करेगा, वो वैस्पिक मानकों के अन्रूप खिती कर सकेगा, अपने उत्पादन की गुडवत्ता को बढ़ा सकेगा, जिस है और नहीं है, तो क्या लीजल सरकार उसे कर सकती है? यह देखिए, दरसल क्या है, MSP का इन कानूनों से कोई तालूप नहीं है, और MSP के मामले में प्रधान मंतरी जी ने भी कहा, और मैंने भी लोकसभा और राजसभा के फ्लूर पर जनता को आस्वस्त किया है, सदन में ब पावरफुल डाकुमेंट्स मुझे लगता है, सरकार की जयवान का और कोई नहीं हो सता, तो हम लोगों ने फ्लोर पर भी आस्वस किया, MSP चल रही थी, आगे भी चलती रही गी, MSP को डेड़ गोना बढ़ाने का भी काम हमने किया है, खरीद को भी बढ़ाया है, और इस व मुझता उठता है, क्योंकि आपने इतने दौा की बातचीत की, कभी-कभी लगा कि किसाइं इन तयार भी हैं बातचीत के लिए, उन्हें पॉजिटिविटी के साथ बाहर आए हो, पर कुछ हल नहीं निकला, आपको लगता है, इन आंदोलन के पीछे कुछ और है, बहुत सर कामले पर तो कुछ अभी नहीं कहना चाहता हूं, लेकिन इसका फैसला मैं आप पर ही छोड़ता हूं, लेकिन किसान यूनियन को जरूर आगरे करना चाहता हूं, कि भारत सरकार किसान और किसान यूनियन के साथ बातचीत कर रही है, किसान की समस्याओं के लिए बातचीत कर रही है और उनका आंदोलन जो है वो विश्यांतर नहीं होना चाहिए ये उनकी जवाब दरिये लिए मुझे बहुत दुख है जिसा आपने भी कहा मैं बासकर अखवार सुबह देख रहा था ये बासकर अखवार में जो ये फोल्डो छपा हुआ है मैं इसको दिखाना चाहता हूँ आपको कि ये क्या प्रदर्शित करता है किसान की मांग MSP के हो सकती है किसान की मांग APMC के हो सकती है किसान की मांग ACT में प्रावधाना को लेकर हो सकती है लेकिन ये किसान की डीमांड कहां से हो सकीुए। अगर ये डीमांड और पोश्टर वाजी हो रही है, तोनुए किसान यूनियन के नेताओं से कहना चाहता हूं कि इस से भचना चाहिए और ये किसान अंदुलन को बेखेरने की कारवाई है।